हेलो स्टूडेंट्स वेलकम यह मेरा सिफ्ट लेक्चर है सिक्विंजन स्रीज पर इसमें हम जो है चुमेट्रिक प्रोग्रेशन के कुश्चिंज करेंगे तो हमने सबसे पहले एंसे आटी का एक्जेंपल नंबर 14 लिया है इस कुश्चिन में क्या है कि हमें थी नंबर्स नि हम इस तरीके से सब्सक्राइब तो सम का मतलब हो गया एक प्लस एयार प्लस एक लिए स्ट अपके पास और इन दोनों एक्वेशन से जो है आप A और R निकाल सकते हैं और A और R की value put करने के बाद आपके पास GP के three numbers आ जाएंगे तो students यह वाला question जो है यह असान पढ़ता है इस वाले method से जो मैंने किया है इसमें हमें GP के numbers A by R, A और AR इस तरीके से लेने होते हैं क्योंकि इसमें क्या है जब हम इसका प्रड़क्ट करेंगे और इसका प्रड़क्ट जो है वह माइनस वन है और इससे हमारे पास एकी value निकल आएगी ओके यहां पर थोड़ी A by R, A और AR यह आपके GP में ही है अगर आप इस तरफ आगे बढ़ते हैं तो R को multiply करते हैं और अगर A से इस तरफ आगे जाएंगे left में जाएंगे तो R से divide करेंगे ओके पहले हमारे पास प्रड़क्ट से हमारे पास एक की value मैनस वन आ गई और सम हमें गिवन है 13 by 12 यहां पर A की value पूट कर देते हैं माइनस वन तो यहां पर हमारे पास R को लेके equation आ जाएगी यह हमारे पास एक quadratic equation फॉर्म हुरिये students that is 12 R स्क्वार प्लस 25 R प्लस 12 is equal to 0 और इसको हम factorization से solve कर लेते हैं तो आर की value हमारे पास minus 4 by 3 और minus 3 by 4 आ रही है एक की value है minus 1 आर की value है minus 4 by 3 तो हमने जीपी के numbers निकाल लिए ओके जब एक की value minus 1 और आर की value minus 3 by 4 है तब हमारे पास यह वाले numbers होंगे तो इस चीज हम चेक कर लें हमने इसमें यह रखा है ठीक है ठीक है तो दर क्वाइट नंबर्स जीपी आर दिस और दिस देखिए इसमें क्या है कि इस तरह की questions आपके AP में भी होते हैं GP में भी होते हैं AP में जैसे हमें 3 numbers निकालने होते हैं और उनका हमें sum given होता है तो उस case में हम AP के 3 numbers को suppose करते हैं A minus D, A, A plus D किस तरीके से suppose करते हैं अगर हमारे पास 4 numbers हैं तो हम किस तरीके से suppose करते हैं A minus 3D, A minus D, A plus D और A plus 3D क्योंकि हमें sum given होता है इन 4 numbers को हम AP की 4 numbers को हम sum करेंगे तो क्या होगा हमारे पास D cancel हो जाएगा तो हमारे पास एक variable यानि की value आ जाएगी और second condition जो given होगी उससे हमारी D की value आ जाएगी तो dear student जब हम यह suppose करते हैं AP के numbers तो आप भी check कर लीजिए इसमें common difference है वो 2D है this minus this you will get 2D right this minus this 2D right और अगर हमें 5 numbers AP में suppose करने हैं तो हमारे पास A minus 2D A minus D A plus D और A plus 2D right तो इसमें common difference D होगा हमें AP की five terms का sum given होगा right तो इससे हमारे पास variable A की value आ जाएगी और फिर उसके बाद जो second condition होगी उससे हमारे पास D की value आ जाएगी ओके GP में जो questions होते हैं जब हमें three numbers suppose करने A by R A और A R इस तरीके से suppose करना है common ratio इसमें हमारे पास R है तो इन questions में हमें product given होता है अगर हम को multiply करेंगे तो हमारे पास A की value आ जाएगी और से कंडिशन से फिर आर की value आएगी तो dear student अगर हमें GP के four numbers suppose करने हैं तो हम किस तरीके से suppose करेंगे इसको हम multiply करेंगे तो आर सारे कैंसिल हो जाएंगे और हमारे पास A की value आ जाएगी इन questions में हमें product of the numbers given होता है तो एकी value आएगी उसके बाद आर की value निकालके ए और आर हमारे पास आजाएगा और उससे हम GP निकाल सकते हैं तो इस तरीके से सब्सक्राइब करेंगे ए डिवाइड बाइड आर आर स्क्वार के बाइड आर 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 स्क्वार के चलिए स्टूडेंट्स आगे चलते हैं अब तो यह यह NCRT का क्या एग्जेम्पल 15 है इसमें हमें सम निकालना है है सेवन प्लस 77 अप्लस 77 इसका हमें एंड टर्म्स का सम निकालना है ना तो यह एपी है ना यह जीटी है आप चेक कर सकते हैं तो इसको हम कैसे करते हैं किसमें सबसे पहले हम 7 common लेने के बाग यह हमें हमारे पास मिलता है ब्रैकेट में 1 सब्सक्राइब करते हैं और यह हमने इस नाइन को अंदर मिल्टिप्लाय करें यह हमारे पास 999 इस तरीके से हमारे पास आजाएगा तो डियर स्टूडेंट आप यह चीज याद रख सकते हैं यह जो नाइन वाला सिक्वेंस होता है इसको हम जीपी में कर सकते हैं तो इसलिए हमने अभी तर कि सारे स्टैप्स लगाए नाइन को हम लेक्सकते हैं 10-1 99 को हम लेक्सकते हैं 100-1 यानि कि 10 स्क्वार माइनस नाइन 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 को हम लेक्सकते हैं 1000-1 यानि कि 10-1 और यह हमारे पास यह हमारे पास यह हैं तो अब हम इसको जड़ा सेपरेट कर लेते हैं यह 10 10 10 स्क्वार और यह 10 क्यूब यह हमने एक ब्रैकेट में लिख लिया और यह हमारे पार इसमें हमारे पास है यह हमारी जीडिया जिसमें हमारे पास 10 है और तो अब हम इसमें होना है common ratio जो है वो भी 10 आ गया 10 raised to power n-1 और r-1 यानि 10-1 right and minus n ओके तो इसको student simplify करते हैं हम यहाँ पर 9 आ रहा है calcium लेंगे तो यह minus 9 n हो जाएगा और इस 9 को बाहर निकाल देते हैं तो यह 7 by 81 आ जाएगा और bracket में हमारे पास बचेगा 10 raised to power n plus 1 minus 9 n minus 10 यह answer जो है मैंने इस form में निकाला है इसका reason है इसका reason क्या है कि अगर आपके पास जैसे यह sequence है जिसमें 5 plus 55 plus 555 इसको हमें add करना है तो dear student बिल्कुल इसी तरीके से इसका आंसर जो है 5 by 81 और bracket में same value आएगी ओके इन questions को लेके आप practice कर सकते हैं जैसे 888 और आप चेक कर लिजिए आपका final answer जो है तो यह आएगा ओके चलिए यह मैंने जो है इस पर कुछ extra questions बनाए है पहला question क्या है जिसमें हम 7 plus 7.7 plus 7.77 plus 7.77 so dear student यह sequence जो है इसका हमें sum करना है two end terms एक और question बनाया है जिसमें मैंने 0.7 से start किया राइट 0.7 then 0.77 0.777 राइट and so on इसमें हमें end terms का sum निकालना है तो सबसे पहले हम question number one को कर रहे हैं देखिए इसमें सबसे पहले हमने seven common लिया इसके बाद हमने nine से divide और nine से multiply किया और इस nine को हमने अंदर multiply कर दिया ओके तो हमारे पास क्या आ रहा है nine nine point nine nine point nine nine and so on right तो इस nine को हम लिख सकते हैं 10 minus one और 9.9 को लिख सकते हैं 10 minus point one और 9.99 को हम से लिख सकते हैं 10 minus point 01 और इसको हम लिख सकते हैं 10 minus point 001 तो देखिए यह 10 जो है n times आ रहा है तो यह हो जाएका 10 n और यहां से मैंने minus common ले लिया और bracket में मेरे पास जो बच रहा है है तो वन यहां से बच रहा है और point one को हम वन अपॉंट 10 लेख सकते हैं और point 01 को वन अपॉंट 10 देश्ट पावर टू रइट तो यह जो ब्रैकेट में जो वेल्यू है राइट जो सिक्वेंस है यह मेरे पास जो है वो जीपी है यहां पर हम जीपी के सम का फार्वरा लगा सकते हैं कि 7 by 9 10 M और यहां पे जीपी हमारे पास बन रही है इसमें common रिशुज जो है वन अपॉंट 10 है तो फार्मॉला जो है जिसमें वन में से आर्ट सब्रेक्ट होता है वह वह वाला फार्मॉला लगेगा इसको हमने सिंप्लिफाइ करके इस फॉर्म में आंसर निकाल लिया 7 बाइ 81 राइट 1 अपॉन 10 देश्टी पार N-1 प्लस 90 N-10 चलिए अब सेकंड कुश्चिन देखें सबसे पहले स्टुडेंट्स नाइन से सेवन कॉमन लेंगे उसके बाद हम नाइन से डिवाइट करेंगे और इस वले नाइन को अंदर मुल्किप्लाय करेंगे तो यहां पर हमें सोचना पड़ता है कि इस सीक्वेंस को हम किस तरीके से लिखने है है तो पॉइंट नाइन को हम लेकि सकते हैं वन माइनस पॉइंट वन पर यहां पर यह यहां पर हमारा यह यह सारा धूकित में है यहां पर यह मेरे पास जीपी है जिसमें हमारे पास common ratio जो है 1 जो हमारे पास 1 जो है गिए अभलिए कर दिया ओके ही वेली वन गैजिट आ रहा है यह result आ रहे हैं इसके बाद students हम बात करते हैं geometric mean की right सबसे पहले हम करते है geometric mean निकालना है हमें two numbers given है a and b right let geometric mean between a and b right a g and b are in gp तो यह हमारा G हमें calculate करना है तो GP की जो property होती है common ratio same होता है G divided by A should be equal to B divided by G, G square is equal to A into B then G is equal to square root of AB, right, तो यह हमारा geometric mean का formula आ गया how to find अगर हमें जो number given है उनका geometric mean कैसे निकालेंगे उनको multiply करके इसका square root निकाल लेंगे अब हमें students A और B जो number given है इसके अंदर हम n geometric means जो है वो निकालना चाहते हैं, let G1, G2, G3 so on up to Gn, be the geometric means between A and B, right, इसमें students यह geometric mean हमने A और B के बीच में लिख दिये, तो यह हमारी जो sequence होती है, यह GP होती है, इसमें हमारे पास first from A है और total number of terms हमारे पास इसमें जो है, वो n plus 2 हो गई, n terms जो geometric mean हो गई, एक term यह हो गई, एक term यह हो गई, तो दो term और हैं, तो हमारे पास total number of terms n plus 2 हो गई, right, तो first term हमारे पास A है, B हमारे पास n plus 2 हो गई, right, तो n plus 2 हो गई का formula लगाएंगे, वो क्या होगा, A, R raise to power n plus 1, is equal to B, तो इस formula से हम R की value निकाल सकते हैं, right, इसी procedure को apply करते हैं, right, तो सबसे इसमें हमें example देख लेते हैं, जिसमें हमें, 3 isometric mean insert करने हैं, 1 और 256 के बीच में, okay, तो dear student यह हमारे पास total number of terms 5 हो गई, और यह हमारे पास shift term हो गई, okay, first term हमारे पास 1 है, shift term हमारे पास 256 हो गई, हमने common ratio को R suppose किया, right, A5 का formula लगा लिया, okay, इस से हमारे पास R की value आ जाती है, R की power 4 is equal to 256, इसको इधर लेक्या आ गए, R की power 4 minus 256 is equal to 0, 256 को हम लेक्ते हैं 16 square और यहां पे हमने A plus B, A minus B वाला फारूम लगाया, R square plus 16 is equal to 0, R square minus 16 is equal to 0, R square is equal to minus 16 आ रहा है, फिर इसमें formula लगा दिया हमने, R plus 4, R minus 4, right, तो यह हमारे पास R की value minus 4 आ रही है, और R की value plus 4 आ रही है, right, तो G1 हमारे पास क्या होगा, अगर हमारे पास R की value 4 है, तो G1 हमारे पास वह होगा, A into R, G2 A R square और G3 हमारे पास A R Q, A हमें 1, R की value 4 लेके हमने G1, G2, G2 बता लिया, यह हमारे पास 4, 16 और 64 आ रहे हैं, R की value minus 4 लेके भी हम calculate का सकते हैं, right, तो यहाँ पे student हम discuss कर रहे है, relationship between arithmetic mean and geometric mean, right, तो इसमें हमारे पास क्या है, मैंने एक question लिया है, show that A is greater than equal to G, arithmetic mean is greater than equal to geometric mean, where A is arithmetic mean between two numbers A and B and G is geometric mean between two numbers A and B, right, तो A हमारे पास given है, G हमारे पास यह है, तो student हम A minus G निकाल जा, A की value, then G की value, यहाँ put कर दी, LCM लेंगे 2 आएगा, A plus B minus 2 root A B, A को मैंने लिख लिया, root A का whole square और B को लिख लिया, मैंने root B का whole square, इसको मैंने separate कर लिया, minus 2 root A into root B, के A square plus B square minus 2 A B, तो root A plus root B, इसका whole square होगा, divide by 2, तो यह जो value है, this is always positive, because whole square term है, वो हमेशा positive होती है, और B की कोई भी value है, this is always greater than equal to zero, right, अगर हम G को इस तरफ लेके जाएंगे, तो A is greater than equal to G आ गया आपके पास, यह relationship है, arithmetic mean is always greater than or equal to geometric mean, इस class का last question हम discuss कर लेते हैं, if arithmetic mean and geometric mean of two positive numbers A and B are 10 and A, arithmetic mean यानि की AM हमें given है, A plus B by 2, 10 given है, geometric mean हमें 8 given है, तो यहां हमारे पास equation आती है, A plus B is equal to 20, और A, B is equal to 64, equation 1, equation 2, right, तो dear students, हमें A और B की value निकाले हैं, इन दोनो equations से, methods और भी हैं, लेकिन जो हमने method यहां पे apply किया है, जो दिखाने के लिए, यह formula लगाने के लिए जा है, हमने इस question को लिया है, right, तो A minus B का whole square is equal to, A plus B का whole square minus 4AB, right, तो A plus B की value put कर सकते हैं, A into B की value यहां put कर सकते हैं, तो इससे हमारे पास इस formula की वैसे, A minus B की value आ जाएगी, right, तो A minus B की value आ रही है, plus minus 12, fine, तो A minus B is equal to 12, और A minus B is equal to minus 12, इसको equation number 3 और 4 ले लिया है, right, तो हमारे पास A plus B given है, और A minus B given है, तो इससे हम जो है, A और B की values निकाल सकते हैं, solving 1 and 3, 1 और 3 को solve करेंगे, तो हमारे पास A की value 16 और B की value 4 आ रही है, और 1 और 4 को solve करेंगे, तो A की value 4 और B की value 16 आ रही है, dear students, आप इन दोनों equation को ऐसे भी solve कर सकते हैं, यहाँ से आप B की value निकालें, B is equal to, आपके पास आजाएगा, 20 minus A, और B की value यहाँ put कर देंगें, A, 20 minus A is equal to 64, तो यह आपके पास quadratic equation आ रही है, और इस quadratic equation में, A की दो values आ जाएगी, आपके पास 16 आएगी, और A की दो values के बाद, आपके पास B की दो values, यहाँ के सेम answers आपके पास आजाएगे, बट फरक सिर्फ इतना है, यहाँ पर आपको quadratic equation को solve करना होगा, और हमने जब यह formula लगा लिया, तो इस से हमने linear equations को solve करके final answer निकालने हैं, तो dear student, इस lecture के बाद, आप exercise 9.3 में से question number 12, 13, 14, 15, 16, 18, 26 and 32, यह questions कर सकते हैं, और आज की class में इतना ही, और इसके आगे हम next lecture में करेंगे, thank you, thank you very much. इस दिस आप मुझे प्रोटेटर कर सकते हैं, मेरे निमर 9873-717665 और अपने problems मुझे बता सकते हैं, और मेरी online classes याँ YouTube पे जोइन कर सकते हैं, मेरे YouTube चैनल का नाज है Study India, thank you.